Welcome back students, आप सभी का स्वागत है Trends Education के चैनल पे। तो हम आज जो है ट्वेल्थ का न्यू सब्जेक्ट चालू करने जा रहे हैं Economic का। इसके अंदर हम चैप्टर नंबर वन देखेंगे। दिया गया है introduction to macro and micro economic. तो हम देख लेते हैं क्या दिया गया है माइक्रो एंड Micro Economic के अंदर। तो इसके अंदर जो दिया गया है Introduction पार्ट हम देख लेते हैं क्या दिया है। तो क्या बोला गया है, micro economic and macro economic are two main branches of modern economics. The term micro is derived from the Greek word mikros, which means small or millionth part. The term micro is derived from the Greek word macros, which means large. The term are were coined by Norwegian economist Ragnar Frisch of Oslo University 1933। तो क्या बोला गया है, Micro Economic और Macro Economic क्या होता है। Micro Economic का मतलब होता है जो है एकदम छोटे-छोटे ब्रांचेस में डिवाइड होना, जो कि ग्रीक वर्ड से आया है जिसका नाम है मिक्रोस, जिसका मतलब है छोटा, स्मॉल। और मैक्रो जो है वो भी ग्रीक वर्ड से आया है जिसका मतलब है लार्ज। ये जो है, ये जो है माइक्रो और मैक्रो जो है इन्होंने बताया था, जिसका नाम है नॉर्वेजियन इकोनॉमिस्ट रैंगर फ्रेंच, जो कि ओस्लो यूनिवर्सिटी में पढ़े थे और इन्होंने 1933 में ही माइक्रो एंड मैक्रो के बारे में बताया था। उसके बाद हम मीनिंग के बारे में जान लेते क्या दिया गया है meaning. Micro means a small part of a thing. Micro economics thus deals with a small part of the national economy. It study the economic action and behavior of individual units such as an individual consumer, individual producer or a firm, the price of a particular commodity or a factor etc. तो क्या बोला है, माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल और छोटा, जो कि माइक्रो जो है स्मॉल स्मॉल पार्ट में नेशनल इकोनॉमी के बारे में बताता है। जो Economic के अंदर जितने भी आते, चाहे वो इंडिविजुअल कंज्यूमर के बारे में बात करें, इंडिविजुअल प्रोड्यूसर के बारे में बात करें, फर्म के बारे में बात करें यानी कि बिजनेस वगैरह, या किसी के कमोडिटी या गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस के बारे में बात करें, जो भी बातें होगी Micro Economic के अंदर सिर्फ और सिर्फ स्मॉल पार्ट में ही बात होगी, बड़े पैमाने पे बात नहीं करेंगे। उसके बाद डेफिनेशंस हम देख लेते हैं। डेफिनेशंस क्या-क्या दिया गया है। पहला मॉरिस डॉब ने दिया है। क्या बोलते हैं Maurice Dobb? Micro economic is in fact of microscopic study of the economic. तो Micro Economic को क्या बोले हैं इन्होंने? Micro Economic का मतलब है कि इन फैक्ट में, फैक्ट में जो है माइक्रोस्कोपिंग यानी कि जो आप लेंस वगैरह देखते हो एकदम छोटे-छोटे जो छोटी-छोटी चीज़ें होती है उसके बारे में स्टडी करना।
तो उसके बारे में स्टडी करना, उसे हम Micro Economic के अंदर रखते हैं। उसके बाद दूसरा डेफिनेशन दिया है प्रोफेसर ए पी लर्नर ने। क्या बोलते हैं? Micro economic consists of looks at the economic through a microscope as it were to see how the millions of cells of the body of economic, the individual or household as consumer and individual or a firm as producer play their part in the working of the whole economic organisms. तो क्या बोले, सिंपल है बोला गया है, जैसे बॉडी के हर एक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, छोटे-छोटे पार्ट होते हैं, वैसे ही यहाँ पे जो कंट्री का नेशनल Economic है, जिसके अंदर चाहे इंडिविजुअल आए, हाउस होल्ड्स आए, कंज्यूमर्स आए, कस्टमर्स आए, फर्म्स आए, प्रोड्यूसर आए, जो भी आ रहा है वो लोग क्या करते हैं, इस Economic, Economic के अंदर छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स है जो कि बिल्ड करने में मदद कर रहा है और Economic ग्रोथ करने में मदद कर रहा है। नेक्स्ट देख लेते हैं स्कोप ऑफ Micro Economic. अब स्कोप ऑफ Micro Economic में क्या-क्या दिया गया है, यहाँ पे एक चार्ट होगा आपके सामने दिख रहा होगा। चार्ट के अंदर क्या बोला है, पहला दिया है थ्योरी ऑफ प्रोडक्ट प्राइसिंग। अब थ्योरी ऑफ प्रोडक्ट प्राइसिंग के अंदर जनरली डिमांड एंड सप्लाई से रिलेटेड होगा। अब जो डिमांड है वो सप्लाई के हिसाब से होगा, सप्लाई जो है डिमांड के हिसाब से होगा, दोनों क्या है इंटरलिंक है, उसके हिसाब से हम स्टडी करेंगे। ठीक है, अगला देखते हैं थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग दिया है। थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग, इसके अंदर भी दिया गया है चार चीज़ें, रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट, प्रॉफिट। ठीक है, तो इसके अंदर भी हम देखेंगे थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग के अंदर जो रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट और प्रॉफिट है, इसके बारे में क्या-क्या दिया गया है। नेक्स्ट है थ्योरी ऑफ Economic वेलफेयर। इसमें भी तीन फर्दर क्लासिफिकेशंस दिए हैं थ्योरी ऑफ Economic वेलफेयर के अंदर, जो एफिशिएंसी इन प्रोडक्शन दिया है, एफिशिएंसी इन कंजप्शन दिया है और ओवरऑल Economic इफिशिएंसी दिया है। ठीक है, तो स्कोप ऑफ Micro Economic के अंदर तीन क्लासिफाइड है और तीन के अंदर भी फर्दर क्लासिफिकेशंस दिए गए हैं। तो वन बाय वन देखते हैं क्या दिया गया है। पहला देखते हैं थ्योरी ऑफ प्रोडक्ट प्राइसिंग। अब प्रोडक्ट प्राइसिंग का मतलब है कि यहाँ पे जो Micro Economic के अंदर जितने भी कंसर्न्स है, हर एक प्रोडक्ट के ऊपर किस तरीके से डिमांड एनालाइज किया जाता है, किस तरीके से डिमांड आता है, इंडिविजुअल कंज्यूमर बिहेवियर के बारे में बात करेंगे और उस हिसाब से सप्लाई होगा। तो पूरा का पूरा प्रोडक्ट प्राइसिंग के ऊपर डिपेंड होगा, यानी कि पर्टिकुलर प्रोडक्ट का जितना डिमांड हो रहा है, जितना मार्केट फोर्स है, उसके हिसाब से प्राइस लगाया जाएगा इंडिविजुअल कमोडिटीज़ के ऊपर। ठीक है, तो उसे हम बोलेंगे इंडिविजुअल प्रोड्यूसर बिहेवियर के हिसाब से दोनों ही आ जाएंगे, डिमांड एनालिसिस भी आ जाएगा और सप्लाई एनालिसिस भी आएगा, जिसके वजह से इंडिविजुअल कंज्यूमर बिहेवियर निकल के आएगा। ठीक है, तो अब इंडिविजुअल कंज्यूमर बिहेवियर के हिसाब से इंडिविजुअल प्रोड्यूसर का भी बिहेवियर होगा और उसके हिसाब से प्राइस को डिसाइड किया जाएगा इंडिविजुअल कमोडिटी के ऊपर।
अगला देखते हैं थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग। अब थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग के अंदर एक एक के बारे में हम डिस्कस करेंगे, जो है rent, wages, interest and profit. Rent है, वेजेस है, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट है। तो Micro Economic के अंदर जो एक एंटरप्रेन्योर होता है उसके लिए फैक्टर ऑफ प्राइसिंग क्या होता है या फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है, land, labour, capital and entrepreneur. ये जनरली इंपॉर्टेंट होते हैं प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए। अब जैसे प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए इंपॉर्टेंट है land, labour, capital and entrepreneur, तो उसी हिसाब से यहाँ पे land, labour, cap-, land, labour, capital, entrepreneur के अंदर भी क्या क्या आ जाएंगे। लैंड है तो रेंट होगा, लेबर है तो वेजेस दिया जाएगा, और कैपिटल है तो इंटरेस्ट वगैरह मिलेगा, और एंटरप्रेन्योर को क्या मिलेगा, प्रॉफिट। तो ये जो स्मॉल स्मॉल पार्ट में हम फैक्टर ऑफ प्रोडक्ट के हिसाब से, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के हिसाब से हम फैक्टर प्राइसिंग देखेंगे। Factor of production, land, labour, capital and entrepreneur, और फैक्टर ऑफ प्राइसिंग लैंड के लिए rent, rent, wages, interest, profit. Land के लिए रेंट, लेबर के लिए वेजेस, कैपिटल के लिए इंटरेस्ट और एंटरप्रेन्योर के लिए प्रॉफिट। अगला देखते हैं थ्योरी ऑफ Economic वेलफेयर। अब वेलफेयर की बात कर रहे हैं, वेलफेयर का मतलब है कि कितने रिसोर्सेस एलोकेशन है ताकि जितने भी कमोडिटीज है उनको सेटिस्फाइड कर सके, मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन दे सके। तो इसके अंदर कई सारे पॉइंट्स है। पहला एफिशिएंसी इन प्रोडक्शन, यानी कि प्रोडक्शन तभी पॉसिबल होगा जब आपके पास गुड्स एंड सर्विसेज या रॉ मटेरियल अवेलेबल है मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ। अगर सब कुछ अच्छे से अवेलेबल है तब जाके गुड्स एंड सर्विस कहीं ना कहीं बहुत बेटर बनेगा। एफिशिएंसी इन कंजप्शन, अब कंजप्शन भी हो रहा है तो क्या होना चाहिए, जितना ज़्यादा सोसाइटी को रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से प्रोडक्शन होना चाहिए। प्रोडक्शन अगर अच्छे से होगा, एफिशिएंसी इन प्रोडक्शन होगा, तब जाके लोग जो है सेटिस्फाइड होंगे, यानी कि सोसाइटी जो है सेटिस्फाइड हो गया। And the place where the society is satisfied that is called as the efficiency in consumptions. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, efficiency in production, efficiency in consumption. अब इन, अ, जैसा भी सोसाइटी के रिक्वायरमेंट्स है उस हिसाब से एफिशिएंसी इन प्रोडक्शन होगा, और जैसा ही एफिशिएंसी इन प्रोडक्शन होगा और requirements of the society, efficiency in consumption भी हो जाएगा कि at the end point of satisfaction of the societies. अब ये इंपॉर्टेंट था आपके Micro Economy के अंदर, जो कि आपके, अ, हमने देखा Introduction से रिलेटेड, मीनिंग्स, डेफिनेशन से related, and then after scope of Micro Economic के अंदर तीन चीज़ें हमने देखा, theory of production pricing, theory of factor pricing और थ्योरी ऑफ Economic वेलफेयर। ठीक है, अच्छा Economic वेलफेयर के अंदर एक टॉपिक और बच गया था, ओवरऑल Economic एफिशिएंसी, इसको हम, हमने नहीं देखा। तो ओवरऑल Economic एफिशिएंसी का मतलब है प्रोडक्शन से भी रिलेटेड, कंजप्शन से भी रिलेटेड, और, अ, ओवरऑल का मतलब है कि जितने भी रिलेटेड है एग्रीगेट होल Economic के अंदर जितने भी पार्ट्स आते हैं उन सभी से रिलेटेड होगा। तो इसके अंदर हम आपने जो भी इलेवेंथ में Economic पूरा का पूरा पढ़े हैं वो सारा का सारा इसके अंदर आ जाएगा, चाहे वो अनएम्प्लॉयमेंट की बात हो, चाहे वो नेशनल की बात हो, चाहे वो पावर्टी की बात हो, चाहे वो इनकम की बात हो, चाहे वो, अ, जो भी बिजनेस साइकिल है उसकी बात हो, या मॉनेटरी की बात हो, फिस्कल पॉलिसी की बात हो, गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशन की बात हो, तो जितने भी आपने इलेवेंथ में पढ़ा है वो सारा का सारा किस में आएगा, ओवरऑल Economic एफिशिएंसी में आएगा। यानी कि सब कुछ अगर बढ़िया है तो ओवरऑल एफिशिएंसी क्या होगा, बहुत बढ़िया होगा, नहीं तो नहीं होगा। ये इंपॉर्टेंट है। ओके, तो इस video में बस इतना ही, इतना ही था। अगर आपको कोई डाउट होगा तो हमारे Telegram group को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे आप, अ, डाउट्स को अपने रेस कर सकते हो। हम जो है ट्राई करेंगे आपके आंसर्स को देने के लिए। तो इस video में बस इतना ही। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे वीडियोस आपको फ्यूचर में मिलते रहेंगे। तो अभी इस video में इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक ले टेक केयर एंड धन्यवाद।